Bollywood की फेमस एक्ट्रेस urvashi rautela इन दिनों दुनिया के सबसे बड़े फिल्म फेस्टिवल में से एक cannes film festival को लेकर चर्चा में बनी हुई हैं। हसीना के कई सारे लुक्स कांस से सामने आ चुके हैं, जिसमें उन्होंने काफी पसंद किया जा रहा है। लेकिन अब एक्ट्रेस ने अपने नए लुक से सोशल मीडिया पर कहर ढा दिया है, जिसमें वह सुंदर से फूलों का बगीचा ही अपने साथ ले आई हैं। दरअसल इस बार हसीना अपने साथ रेड कारपेट पर कांस में होने वाला स्प्रिंग ब्लॉसम की झलक लेकर आईं। उनका आउटफिट इस वसंत सीजन से इंस्पायर्ड था, जिसकी 9 फीट लंबी ट्रेल को बनाने में ही 61,000 घंटे लग गए थे। आइए उनके इस लुक पर नजर डालते हैं। 77वें cannes film festival में उर्वशी कई बार रेड कारपेट पर अपना जादू चला चुकी हैं। वहीं अपने इस लुक के लिए उन्होंने स्प्रिंग ब्लॉसम से इंस्पिरेशन ली और गुलाबी फूलों से बनी आउटफिट पहने नजर आईं। यह माइकल सिंको का कस्टम मेड गाउन है, जिसमें 3D फूलों से एक बड़ी सी ट्रेल बनाई गई है, जो इस पूरा आउटफिट में ग्रेस ला रही थी। उर्वशी के इस पिंक कलर के गाउन में हल्का लैवेंडर शेड का टच भी है, जिसे ऑफ शोल्डर बनाते हुए मरमेड स्टाइल डिजाइन दिया गया है। गाउन को बॉडी हगिंग रखा गया है और फिर घुटनों के पास से इसमें फ्लेयर्स ऐड कर उन्हें फ्लोर से थोड़ी बड़ी लेंथ दी गई है, जिससे इसमें नीचे एक अच्छा फ्लो आ रहा है। वहीं गाउन पर लगे सिल्वर सेक्विन इसमें ब्लिंग ऐड कर रहे हैं। उर्वशी के इस लुक की जान उनकी फूलों से बनी ट्रेल ही है, जिस पर 3D फूलों की एम्ब्रॉयडरी की गई है, जो बेहद कमाल की लग रही है। इस 9 फीट की ट्रेल को हसीना के गाउन की नेकलाइन से अटैच किया गया है, जो फ्रंट से स्लीव्स की तरह लग रहा है। वहीं बैक पर ये एक अलग ही लुक क्रिएट कर रही है। एक्ट्रेस ने पोस्ट शेयर कर बताया है कि इसे बनाने में 61,000 घंटे लगे थे। अपने लुक को और भी खास बनाने के लिए उर्वशी ने जर्मनी के डिजाइनर फिलिप प्लेन की ज्वेलरी पहनी है। वह फ्लावर शेप स्टड इयररिंग्स और मैचिंग नेकलेस पहने नजर आईं, जो उनकी इस फूलों से सजी आउटफिट के साथ एकदम परफेक्ट लग रहे थे। साथ ही उन्होंने हाथ में भी ब्रेसलेट कैरी किया। अब जब ड्रेस और ज्वेलरी इतनी खास है तो मेकअप में एक्स्ट्रा एलिमेंट ऐड करना बनता ही था।
उन्होंने purple eyeshadow लगाया और 4 स्टोन की बिंदी से उसे फाइनल टच दिया। साथ ही अपनी आईलैशेज को बहुत हैवी रखा और ढेर सारा मस्कारा लगाया। इसके अलावा पिंक ब्लश और लिप्स को पिंक न्यूड शेड का रखा। ऐसे में उनका मेकअप ड्रेस के साथ एकदम परफेक्ट लगा। दोस्तों, आप हमारे चैनल की पहली बार वीडियो देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो को पूरा देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। मिलते हैं आप लोगों से और एक नया वीडियो के साथ।